नमस्कार आप सभी को, मेरा नाम है ASHOK VEER यादव एडवोकेट और मैं आप सभी के लिए लीगल एडवाइस पर वीडियोस अपलोड करता हूँ, जो कि आप सब लोग उसको लाइक करते हैं, पसंद करते हैं, शेयर करते हैं और सब्सक्राइब भी करते हैं। और अब तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत लाल रंग का बटन दबाइए। ये आपके हित के लिए हैं, आपकी जागरूकता जागरूकता के लिए हैं, ताकि अगली वीडियो जो मैं बनाऊँ तो आपको डायरेक्ट आपके पास पहुँच सके। तो बहरहाल आज हम बात करते हैं कि जो सेक्शन 498 ए आईपीसी के तहत आपकी पत्नी आपके ऊपर केस रजिस्टर करा सकती है, करा देती है। उसके बाद आपकी जो टेंशन, जो आपका मेंटली एक डिप्रेशन जैसी चीज़ें बन जाती हैं, बहुत सारे लोग हैं इसमें कि जो फंसने के बाद बस अपना जीवन त्यागने के सोचते हैं, सोचते हैं कि अब आगे हमारे जीवन में कुछ रहा नहीं, जिस पत्नी को हमने इतना प्यार किया उस पत्नी ने हमारे साथ में इतना बुरा व्यवहार किया और इतना सब कुछ हमारे साथ में कर दिया, झूठ सब कुछ लिखा दिया उसमें। और उसके बाद हम तो हैं ही हैं, हमारे साथ साथ हमारे माँ बाप, भाई बहन वगैरह जिनका भी नाम दिया है तो उसका भी नाम दे दिया है, तो जो कि उनके साथ में ऐसा इन्होंने कुछ ऐसा किया ही नहीं, उनका रोल ही नहीं है। जो कि जिस घर में पति पत्नी रहते थे उस घर से बहुत दूर उसकी बेटी की शादी हुई, मतलब उनकी बहन की शादी हुई, और उसके बावजूद भी उनका नाम दे दिया गया, इनका कोई लेना देना नहीं था। कभी कभी फ़ोन पे बात हो जाती थी, उनका भी नाम दे दिया जाता है। आज मैं आपको, हो सकता है कि ये वीडियो देखने के बाद जो हस्बैंड जो मैं अपने नेगेटिव सोच या फिर किसी ना किसी मेंटली मतलब पीड़ा से पीड़ित हैं और वो सोच रहे हैं कि पता नहीं जीवन में अब अब इसमें चार सौ अट्ठानवे केस में क्या होगा, पता नहीं सज़ा होगी, पता नहीं जेल जाना पड़ेगा, क्या होगा क्या नहीं होगा, कैसे जमानत कराएंगे, किस तरीके से बाहर आएंगे। तो आज ऐसे ही चीज़ों के मैं आपको आज के बाद आपको चार सौ अट्ठानवे के बारे में सोचने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि आज मैं आपको खुल के बताऊंगा और जो मेरा रियल एक्सपीरियंस है, जो मेरा अनुभव है, मैं आपको साथ वो शेयर करूंगा। कोई इसमें झूठ झाट नहीं, कुछ भी नहीं, कोई ले लपेटादारी नहीं, कुछ भी, सीधी बात, यानी कि जो चार सौ अट्ठानवे में एक्चुअली में होता है मैं आपको वही बताऊंगा। क्योंकि बहुत ऐसे पति हैं जो नेगेटिव सोच की वजह से अपना काम धाम सब छोड़ देते हैं और अपना बस बिस्तर पर लेट जाते हैं और कहते हैं आप जीवन में कुछ है ही नहीं, अंधकार है जीवन में। तो आज मैं उनको, हो सकता है कि मेरी एक वीडियो है, अगर आपने पूरा देखा तो हो सकता है कि आप इस अंधकार से भी बाहर निकल जाएं, हो सकता है आपके जीवन में एक किरण आ जाए, एक रोशनी आपके जीवन में वो चीज़ आ जाए और आप वापस वैसे ही हो जाएं जैसे शादी से पहले थे। तो मेरी एक कोशिश है और मैं आप सब लोगों को ये भी कहना चाहूँगा कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी करिएगा, बेल आइकन भी प्रेस करिएगा और दूसरे लोगों तक भी जानकारी दीजिएगा। और जो लोग हमसे जुड़ना चाहते हैं और हमें डोनेट करना चाहते हैं तो हमारे दिए हुए नंबर पर हमें डोनेट भी कर सकते हैं, ताकि हम भविष्य में और अच्छी अच्छी वीडियोज़ आपके लिए लाएँ और आपको मोटिवेट कर सकें। क्योंकि देखिए, कोई भी आप अगर दान करते हैं, अगर आप किसी प्रकार से सब्सक्राइब करते हैं तो इसमें सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है? आपका मोटिवेशन। आपके जीवन में जीवन ज़रूरी है। ये सब चीज़ें चलती रहती हैं, आज हैं कल और बढ़ेंगी, कुछ घटेंगी, कुछ ऐसी चीज़ें होती रहती हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है? जीवन। और जीवन को जीने के लिए ज़रूरत पड़ती है एक पत्नी की। लेकिन जहाँ पत्नी खुददार, क्या बोलूँ शब्द में, बस समझ ली वैसे निकल आती है ना, तो फिर जीवन की जो दिशा है वो गलत दिशा में पहुँच जाती है और इंसान अपने आप को अकेला महसूस करते हुए वो जी नहीं पाता है। जहाँ उसको, जिस उम्र में उसको अपने जीवन की सबसे ज़्यादा ऊंचाइयाँ छूनी चाहिए, उस जीवन में, उस समय जीवन के जो जो पड़ाव है, उस समय पर आप केस लड़ते हैं। आपके दिमाग में बस ये रहता है कि अब अब मेंटेनेंस में नेक्स्ट डेट ये है, चार सौ अठानवे में डेट ये है और डी में डेट ये है, तो इस पर जाना है, यहाँ पर ये करना है, वो करना है, फिर वकील से मिलना है, वकील से बातें करनी है। तो आपके जो दिमाग है ना, वो सिर्फ और सिर्फ इन्हीं चीज़ों में फंसा रह रह जाता है और आप कुछ और सोचते ही नहीं हैं, क्योंकि कहीं से सम्मन आ रहा है, कहीं से नोटिस आ रहा है, कहीं वारंट आ रहा है, कहीं कुछ है, तो पूरा फैमिली आपके परेशान। और दूसरा सब सबसे जो बड़ी चीज़ है, जो इम्पॉर्टेंट है, वो है आपका अपना अकेलापन। आप कोर्ट से तो लड़ी लड़ ही रहे हैं, पत्नी से तो लड़ ही रहे हैं, खुद से भी लड़ रहे हैं। यानी कि जो कि सबसे ज़्यादा कहते हैं ना कि लड़ाई अपनों के साथ में जब होती ना, तो फिर जीवन किस दिशा में जाने का मन करता है, ये आप समझ सकते हैं। तो आपको मैं आज ये बता रहा हूँ कि चार सौ अट्ठानवे जैसे केसेस वगैरह अगर हो जाते हैं, कोई सा भी केस हो पत्नी का, आपने कोई सा भी केस, केस कर दिया हो, चाहे वो तीन सौ चौवन का हो, तीन सौ छिहत्तर का हो, कोई सा भी आपकी पत्नी, क्योंकि पत्नी आज के टाइम में कुछ भी कर सकती है, किसी भी आ, कहते हैं ना, किसी भी हद तक वो पार कर सकती है, चाहे वो सामाजिक रूप से कितना भी गलत क्यों ना हो, बस उसको यही दिखाई देता है कि ये लोग जो हैं वो जेल जाने चाहिए, चाहे वो उसमें तीन सौ छिहत्तर लगवा दे, तीन सौ चौवन लगवा दे ससुर पर या जेठ पर, और या फिर चार सौ अट्ठानवे का पति और पति के पूरे परिवार पर लगवा दे वो। तो वो जो पत्नी है वो किसी भी हद तक आपको जेल भिजवाने के लिए कुछ भी आरोप लगा सकती है झूठा। मैं ये गारंटी से कहता हूँ, क्योंकि बहुत सारी ऐसी महिलाएँ हैं जो सिर्फ और सिर्फ अपने मन की भड़ास निकालने के लिए, अपने मन का गुस्सा निकालने के लिए, अपने बदला लेने के लिए पति या पति के परिवार से वो केस लिखवाती हैं। बहुत सारी ऐसी महिलाएँ हैं जिनके साथ वाकई गलत हो जाता है, तो वो इन सब चीज़ों से में के बीच में पिस जाती है, क्योंकि जहाँ पर 90 परसेंट महिलाएँ पतियों के साथ गलत कर रही हैं, वहाँ पर 10 परसेंट अगर महिलाओं के साथ में वाकई गलत हो रहा होगा तो कोर्ट किस नज़रिए से देखेगी, आप खुद देख लीजिए। जो महिलाएँ कानून के पास जाती हैं इंसाफ के लिए, वही महिलाएँ गलत करके आती हैं पहले से ही पति के साथ में या पति के परिवार के साथ में। वरना ऐसा कोई परिवार नहीं है जहाँ शादी हो रही है और उसको रहने के लिए कोई दिक्कत हो।
कहते हैं ना, जहाँ तुम जाओगे, यानी कि जो अपने माँ बाप का घर छोड़कर सास ससुर के घर जा रही है, यानी कि पति के घर जा रही है तो कुछ तो वहाँ पर बदलाव मिलेगा। और उन उन बदलाव के साथ में आपको एडजस्ट भी करना और जब एडजस्ट आप कर पाएँगे तो उसमें घर में आप अच्छे से रह पाएँगे, खुशी सब कुछ सबको मिलेगी। और जहाँ पर आप एडजस्ट नहीं कर पाएँगे तो वहाँ पर जो है खुशियों की तो छोड़ो, दुखी दुख मिलेगा और केस स्टार्ट हो जाएँगे। तो अब मैं मेन मुद्दे बात करता हूँ कि जो पति जिनके ऊपर सेक्शन 498 ए केस करती है, उसमें क्या क्या पति के साथ में हो सकता है। तो मैं आप, आपको ब्रीफली बताऊँगा। सबसे पहली बात तो देखिए, होना मैं आपको पूरा बताता हूँ एक, एक ही बात बात में कि होना कुछ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ दो चीज़ें होंगी। पहला पैसा बर्बादी, दूसरा समय बर्बादी, बस ये चीज़ें होंगी। बाकी मान सम्मान तो ख़त्म हो ही जाता है, उसका तो कोई लेना देना है नहीं, लेकिन ये दो चीज़ें ज़रूर होनी है। अब मैं आपको बताता हूँ कि अब ये चीज़ें अगर आप सोच कर चलेंगे तो आपको जीवन में इन चीज़ों से कोई फ़र्क ही नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आप ये सोचिए कि आपने गलत नहीं किया है, आपकी पत्नी ने अगर गलत किया है तो वो भी आज न तो कल वो इस चीज़ को पछताएगी। और जब उसने आपके ऊपर जीवन में गलत आरोप लगा दिए हैं तो कहते हैं ना, जो बुरा करता है उसका ईश्वर बुरा करता है। तो आप निश्चिंत रहिए, आप टेंशन मत लीजिए, बस आपके साथ में बुरा हुआ है और आप लड़ रहे हैं तो आप लड़ते रहिए बस। तो अब जैसे मान लो एफआईआर हो जाती है तो एफआईआर सबसे पहले आज के टाइम में ये केस इतने हो गए हैं कि कोर्ट, पुलिस सब समझते हैं कि हाँ ये महिलाओं की सब चाल है और सब वो सिर्फ अपनी रंजिश, अपनी भड़ास, अपने मन की गुस्सा निकालने के लिए केस कर रहे हैं और पूरे परिवार को परेशान करने के लिए। अब इसमें बात रही बेल की, तो जमानत सबसे पहले आप जमानत पर सकते हैं और अगर आपको जमानत नहीं करानी तो आप सीधे हाई कोर्ट जाइएगा, हाई कोर्ट में जाकर उसको चैलेंज करिएगा, मैं झूठी है तो हाई कोर्ट जो मेडिसिन के लिए भेज देगा, मेडिसिन होते ही वो स्टे हो जाएगा, स्टे होने के बाद सालों साल ऐसे ही पड़ा रहेगा केस, किसी का कोई आपको कुछ नहीं, सिर्फ और सिर्फ थोड़ा पैसा खर्च होगा बस, और कुछ नहीं होगा। फिर वो पत्नी कुछ भी नहीं कर सकती, सालों साल आपको ना जमानत कराने की जरूरत है और ना ही आपको किसी कोर्ट कचहरी में जाने की जरूरत है। एक तो ये है। दूसरा रही बात, आप जमानत कराते मान लीजिए कुछ हैं, कुछ लोगों ने जमानत करा ली है या कुछ लोग कराने की सोच रहे हैं, तो अगर जमानत आपने करा ली है तब भी आपको ट्रायल लड़ना है, ट्रायल में कुछ नहीं करना है। बस आपको ये भी नहीं सोचना कि अगर मैं, मैं उसको साबित करूँ कि जी मैंने, मैंने गलत नहीं किया, आपको कुछ नहीं है। बर्डन ऑफ प्रूफ पूरा महिला के पास है, आप सिर्फ कुर्सी डाल के आप देखिए कि वो प्रूफ कर, कर पा रही है या नहीं कर पा रही है। ये कोर्ट का काम है कि वो कर पाएगी या नहीं कर पाएगी। अगर वो अपने आप को प्रूफ कर देगी हाँ मेरे साथ में दहेज मांगा था मुझसे, तो बात अलग है, और नहीं हुआ, पहले तो 90% जो केसेस हैं वो फॉल्स केसेस हैं, तो वो प्रूफ कर ही नहीं पाती है, क्योंकि वो मेंटेनेंस में कुछ कहती है, चार सौ अठानवे केस में कुछ कह देती है, डी में कुछ कह देती है, तो कई जगह अलग अलग अपने जो स्टेटमेंट है वो बदल रही है, और जब बदल रही है इसका मतलब वो पूरा पूरा पूरे तरीके से झूठ है, और झूठ कोर्ट में चलता नहीं है। वो अपने आप मेरे कई सामने मेरे पास सामने केस आए जिसमें पति को बाइज्जत बरी कर दिया गया है। बरी किस लिए कर दिया गया? क्योंकि उसको वो प्रूफ ही नहीं कर पाई कि मैंने मेरे साथ में ऐसी कोई क्रूअल्टी या मेरे पास दहेज मांगा गया था। तो ये कोर्ट को भी मालूम है, पुलिस को भी माने मालूम है कि हाँ ये सब चीज़ फॉल्स केसेस हैं। तो आपको यहाँ पर कोई डरने की आवश्यकता नहीं है, आपको सिर्फ और सिर्फ वो समय जो समय निकल रहा है, उसकी हानि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो हानि इसकी जो हो रही है वो आप रिकवर नहीं कर सकते। आज आप चालीस साल के हैं या तीस साल के हैं, मान लीजिए तीस साल के हैं आप, ठीक है, दस साल आपने केस लड़ लिया, क्योंकि दस साल तो यूँ ही निकल जाते हैं को के केस में लड़ने में। अगर आपको पत्नी जो है किसी प्रकार से आपके आपस में समझौता नहीं हो रहा है तो अगर लड़ेंगे तो आठ दस साल तो ऐसे ही निकल जाते हैं केस लड़ने में। तो जो समय की हानि है बस वही हानि है, और पैसे की तो पैसा देखिए आज जाएगा तो कल फिर वापस आ जाएगा, पैसे की कोई दिक्कत नहीं, समय जो चला गया वो वापस नहीं आएगा। तो ये समय की हानि है आपके लिए। रही बात कि जो केस सेक्शन 498 है, पूरा मैं आपको केस बताऊँ तो पूरा अंत में आपको, आप इस चीज़ को बिल्कुल भी माइंड से अपने निकाल दीजिए, भुला दीजिए कि आपका कुछ होने वाला है। बस ये ध्यान रखिए कि ऐसे समय पर आपको टेंशन में सर पकड़ कर नहीं बैठना है, आपको अपना जो काम करना है करते रहिए, उसे वो केस करना है जो करना है करती रहेगी वो, उसको कोई भी आप इम्पोर्टेंस मत दीजिए। जो भी आ, समय है बस आप अपना समय अपने माता पिता के साथ में अपना ये सेहत सही रखें, क्योंकि सेहत ख़राब हो जाएगी तो आप ना लड़ पाएंगे, ना मेंटली ना फिजिकली। तो आपको ज़रूरी है कि आप अपने आप को सेफ रखें, सुरक्षित रखें और अपने आप को हेल्दी रखें। और शारीरिक रूप से अगर आप ठीक रहेंगे तो आप मेंटली भी ठीक रहेंगे, और मेंटली ठीक रहेंगे तो अपना काम जो आप कर रहे हैं वो करेंगे, चाहे कोई जॉब कर रहे हो, बिजनेस कर रहे हो, जो भी कर रहे हो आप वो करिएगा। इस चीज़ से आपको भूल जाएगी, समय आने पर ये ठीक होना तो हो जाएगा, वरना डाइवोर्स हो जाएगा। और अगर आप चाहते हैं जीवन में और कहीं और रास्ता बढ़ाना अपना, तो आप दूसरे रास्ते से भी जा सकते हैं, वो रिस्क है आपकी। अगर आप लेना चाहते हैं तो आप लीजिए, और रिस्क लेने की हिम्मत नहीं है आपके अंदर तो मत लीजिए, जैसा जीवन जी रहे हैं जीते रहिए। तो बस मैं इतना कहना चाहूँगा। बाकी और भी कोई जानकारी लेनी है तो आप हमारे दिए हुए नंबर हमें संपर्क भी कर सकते हैं, हमसे हमारी लीगल एडवाइस भी ले सकते हैं जो कि चार्जेबल है। तो बस मैं इतना कहना चाहूँगा। बाकी आज की वीडियो देखने के लिए आपसे भी बहुत बहुत धन्यवाद।